आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे फोहा जो बहुत ही हेल्थी होता है बड़ों के लिए भी और छोटों के लिए भी तो आप कभी भी उसे खा सकते हैं नास्ते में या लेंच में या वेफास में कभी भी खा हम बनाते हैं तो पोहा बनाने की सामिगरी है दो कप चीवड़ा दो बड़े प्यास कटे हुए तड़के के लिए सोंफ धनिया और राई और डेकोरेट करने के लिए मूमफली और सिवाइन्या मसाले में हल्दी धनिया पाड़ा लाल मिर्ची और तड़के के लिए कड़ी पत्ता की चलिए बनाते हैं अब गैस्वेलाएंगे के गासि मेडिया फ्लैम से कढ़ाई रखेंगे अ मारा कढ़ाई गरम हो गया है अब उसमें जालेंगे घी अब देखिए हमारा घी गरम हो इसमें डालेंगे तरी पत्का और राई और सोम और धनिया क्रेश करके अब दोनों चीज हमारा चटक गया है अब इसमें डालेंगे प्यास आप चाहेजए इसमें और सबजिया भी डाल सकते हैं अब डालेंगे इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच मिर्ची आदी चम्मच हल्दी पाउडर आदी चम्मच से थोड़ा सा कम इसे अच्छे से मिला लेंगे एक चम्मच लमक अच्छे सारी चीजों को अच्छे से फ्राई करेंगे जब आपका प्याज भून जाए तब इसमें पोहा डाल के अच्छे से कितना अच्छे से मारा पोहा पके तियार हो गया है इसको हम सर्फ करेंगे बॉल में अब इसमें डालेंगे नीबू का रस और डालेंगे मुंफली के दाने यह देखिए कितना अच्छा हमारा हेल्थी नास्ता तयार हो गया पैक फास में खा सकते हैं देखिए हमारा पोहा बनके तयार हो गया है कितना हेल्थी पोहा बना है और आप खाये अंज्वाई कीजिए और लाइक सब्सक्राइब और शेर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए बाइबाइबाइब झाल झाल